Hello friends, good morning, जय हिंद। दोस्तों 15 दिसंबर के current affairs में आप सभी का स्वागत है। आपके सामने ये न्यूज और देखो थंबनेल पर देखो, ये जो संसद में जो हमला हमला हुआ है 13 दिसंबर का, काफ़ी फेमस चर्चा में छाया हुआ है ये। और इसने जो 2013 में पुराने संसद संसद भवन पर जो 2013 में हमला हुआ था उसकी यादों को ताज़ा कर दिया। आपको पता होगा उसमें पांच आतंकवादियों ने 2013 में हमला किया था और अफजल गुरु के बारे में भी सुना होगा, उसी केस में उसमें फांसी हुई थी उसको और उसमें नौ सुरक्षा कर्मियाँ कर्मी भी उसमें शहीद हो गए थे। तो काफ़ी ये निंदनीय घटना है और इसने जो संसद भवन की सुरक्षा है उस पर प्रश्न चिन्ह भी लगा दिया है। आपने आप जानते होंगे कि संसद भवन की जो सुरक्षा है वो तीन घेरों में होती है। सबसे बाहरी घेरा करती है दिल्ली की पुलिस, उसके अलावा उसकी सिक्योरिटी है स्पेशल, और एक और सिक्योरिटी कह सकते हो दो घेरा उसकी सिक्योरिटी करती है और जो बाहरी घेरा होता है उसको करती है दिल्ली पुलिस। तो इस पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है और आगे देखो अब क्या होता है। लेकिन जो ये घटना हुई है काफ़ी निंदनीय है, क्योंकि इसमें दो लोगों ने तेरह दिसंबर तेरह दिसंबर में संसद भवन में अंदर घुस कर के वहाँ पर एक पीली गैस का कह सकते हो पीली गैस से हमला किया है और फिर उन्होंने उन उन दोनों को अच्छी तरह से सांसद और मंत्रियों ने काफ़ी धुना भी था। और अब अब देखो आगे क्या होता है, वो क्या कुछ उसमें निकल कर के आता है, क्या किस किसी किस किस के हाथ होते हैं, क्या उनकी योजना थी इसके बारे में, तो आगे सब कुछ देखते हैं। तो अब क्लास को स्टार्ट करने से पहले ये पर्यावरण की महत्वपूर्ण नीतियाँ हैं उसके संरक्षण से संबंधित ये जान लो कि राष्ट्रीय पर राष्ट्रीय वन नीति, ये जो राष्ट्रीय वन नीति बनी थी ये उन्नीस सौ बावन में बनी थी। कब बनी थी राष्ट्रीय वन नीति? उन्नीस सौ बावन में। और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम ये उन्नीस सौ बहत्तर में बना था, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में। और राष्ट्रीय पर्यावरण नीति ये बनी थी 2004 में। देखो राष्ट्रीय वन नीति बनी उन्नीस सौ बावन में, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम आया उन्नीस सौ बहत्तर में, राष्ट्रीय पर्यावरण नीति बनी 2004 में और वन वन संरक्षण अधिनियम ये 1980 में बना था, वन संरक्षण अधिनियम 1980 में। और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये इम्पोर्टेंट है, ये कब बना था? उन्नीस सौ छियासी में। वन संरक्षण अधिनियम तो बना 1980 में, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बना उन्नीस सौ छियासी में। और ध्वनि प्रदूषण कानून ये कब बना? ये 2000 में बना ध्वनि प्रदूषण कानून। जैव विविधता संरक्षण अधिनियम ये 2002 में आया। जैव विविधता संरक्षण अधिनियम कब का है? 2002 का। और राष्ट्रीय जल नीति ये दो ये भी 2002 की है। देखो जैव विविधता संरक्षण अधिनियम ये भी 2002 का है और राष्ट्रीय जल नीति ये भी 2002 की है। तो अब स्टार्ट करते हैं हम पहली न्यूज़ से। 15 दिसंबर की महत्वपूर्ण न्यूज़ है पहली कि किसे मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया है। ये काफ़ी पुरानी न्यूज़ हो चुकी है, डेली आ रही है ये न्यूज़।
और देखो ये चुना गया है मोहन यादव को, यानी मुख्यमंत्री की न्यूज़ तो पुरानी नहीं है, मतलब चुनाव की कहने का मतलब है मेरा कि पांच राज्यों में जो चुनाव हुए हैं बीजेपी को बहुमत और मुख्यमंत्री बने मध्य प्रदेश में मोहन यादव। कौन? मोहम्मद मो, मोहन यादव बने मध्य प्रदेश के। सेकंड न्यूज है, किस प्रसिद्ध हिंदी लेखिका को तैंतीसवें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है? तैंतीसवां व्यास सम्मान किसको दिया गया है? तो याद रखना तैंतीसवां व्यास सम्मान दिया गया है पुष्पा भारती को। किसको? पुष्पा भारती को। और इसको किसके द्वारा दिया जाता है? ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, के के बिड़ के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा इस पुरस्कार को दिया जाता है। व्यास सम्मान को किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन। और ये दिया गया है तैंतीसवां, प्रख्यात लेखिका हैं ये पुष्पा भारती को। पुष्पा भारती को उनके संस्मरण यादें, यादें और यादें के लिए दिया गया है। किसके लिए? यादें, यादें और यादें के लिए। और इस ये जो पुरस्कार है इसमें चार लाख रुपए की पुरस्कार राशि दिया जाती है। ठीक है, चार लाख रुपए की पुरस्कार राशि राशि दी जाती है व्यास सम्मान में, और एक प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह ये भेंट किया जाता है और के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा इसको दिया जाता है। अब देखो तीसरी न्यूज है, किस देश को 2024 में संयुक्त राष्ट्र सीओपी उनतीस की मेजबानी के लिए चुना गया है? जो कोप उनतीस है वो किस देश में होगा 2024 में, इसके लिए किसको चुना गया है? दो हज़ार, दो हज़ार तेईस में जो कोप अट्ठाईस हो रहा है वो दुबई में हो रहा है, यूएई में। और कोप सत्ताईस हुआ था मिस्र के शर्म अल शेख में, और छब्बीस हुआ था स्कॉटलैंड के ग्लासगो में। तो कोप जो उनतीस होगा वो याद रखना वो कहाँ पर होगा? अजरबैजान में। कहाँ पर? कोप उनतीस अजरबैजान में होगा। और देखो अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच लंबे समय से चले आ रहे गतिरोध पर गतिरोध का एक अप्रत्याशित समाधान मिल गया है, जिससे 2024 में संयुक्त राष्ट्र सीओपी उनतीस की मेजबानी के लिए अजरबैजान के बाकू को चुना गया है। ठीक है, अजरबैजान का शहर है बाकू, उसको चुना गया है। वर्ष 2024 में कौन सा शहर सैन्य साहित्य महोत्सव की मेजबानी करेगा? सैन्य साहित्य महोत्सव की मेजबानी करेगा अमृतसर। कौन? अमृतसर। अमृतसर में ही स्वर्ण मंदिर है, याद रखना। कौन सा मंदिर है? स्वर्ण मंदिर। और इस पर सोने की परत किसके द्वारा चढ़ाई गई थी? महाराजा रंजीत सिंह के द्वारा। और ये अमृतसर की स्थापना किसने की थी? गुरु हुए थे रामदास, उन्होंने रामदास नगर के नाम से इसकी स्थापना की थी। आगे चल के फिर इसका नाम पड़ा अमृतसर।
किस शहर में खादी कारीगर सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया है? खादी खादी कारीगर सम्मेलन 2023 का, तो ये वाराणसी में किया गया है। नोवा पेन आईआईएम विश्व प्रबंधन सम्मेलन किस राज्य के संबलपुर में? संबलपुर कहाँ पर है? उड़ीसा में। तो यहाँ पर आईआईएम नोवा पेन आईआईएम विश्व प्रबंधन सम्मेलन किया जा रहा है। भारत ने कहाँ पर आसियान भारत मिलेट महोत्सव की मेजबानी की है? तो इंडोनेशिया के जकार्ता में भारत ने आसियान भारत मिलेट महोत्सव की मेजबानी की है। आसियान भारत मिलेट महोत्सव की मेजबानी। आसियान में किसने कितने देश हैं? इस टाइम ग्यारह देश हैं, पहले कितने थे? दस। और ये बता दो ग्यारहवां देश जो शामिल हुआ है वो कौन सा है? ग्यारहवां देश जो आसियान में शामिल हुआ है वो कौन सा है? देखो आसियान में जो भारत के उत्तर पूर्वी यानी पूर्वोत्तर जो कंट्री है पूर्वी साइड साइड में वो सभी आते हैं। जैसे म्यांमार है, नहीं सॉरी, हाँ म्यांमार है, Myanmar, Cambodia, Thailand, Laos, Vietnam, Singapore, Malaysia, Indonesia, Brunei, Philippines, ये सभी आते हैं उसमें आसियान में। और इसके अलावा जो ग्यारहवां देश शामिल हुआ है उसको आप बता दो। अब देखो चौथी न्यूज है, Padmapani life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया? पद्मपानी लाइफ टाइम अचीवमेंट से, तो याद रखना ये सम्मानित किया गया जावेद अख्तर को। जावेद अख्तर ये अनुभवी गीतकार और लेखक लेखक हैं, गीतकार और लेखक हैं। इन्हें अजंता एरोल एलोरा फिल्म फेस्टिवल में पद्मपानी लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया गया है। अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में पद्मपानी लाइफ टाइम अचीवमेंट से जावेद अख्तर को। अब देखो पांचवी न्यूज है, किस बैंक ने महिलाओं के लिए नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया है? नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किस बैंक ने किया है? महिलाओं के लिए है ये नारी शक्ति बचत खाता, तो ये शुरू किया है बैंक ऑफ इंडिया ने। किसने? बैंक ऑफ इंडिया ने स्वतंत्र आय स्रोतों वाली 18 वर्ष और उससे अधिक आयु की महिलाओं के लिए तैयार किया है नारी शक्ति बचत खाते का अनावरण किया है इसने, 18 वर्ष और उससे अधिक आयु की महिलाओं के लिए। वार्षिक सार अमरतला तोरग्या, वार्षिक सार अमरतला तोरग्या महोत्सव प्रतिवर्ष किस राज्य में मनाया जाता है? सार अमरतला तोरग्या महोत्सव, तो याद रखना ये जो महोत्सव है ये मनाया जाता है हर साल आपके, एक सेकंड बताता हूँ, ये मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। शहर नहीं पूछा है इसमें, पूछा है क्या राज्य पूछा है क्या? हाँ, तो किस राज्य में मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में हर साल मनाया जाता है इसको, अमरतला तोरग्या महोत्सव को।
किस राज्य में कृषि महोत्सव राजा का आयोजन किया गया है? तो उड़ीसा में आयोजन किया गया है राजा महोत्सव का। दुर्गा पूजा भी जो है वो मनाई जाती है उड़ीसा में। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में वितस्ता सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया गया है? वितस्ता सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन तो यह किया गया है जम्मू कश्मीर में। किसमें? जम्मू कश्मीर में वितस्ता सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन। और वितस्ता याद रखना, वितस्ता जो था ये झेलम नदी का पुराना नाम भी था। वितस्ता झेलम नदी का पुराना पुराना नाम था। अस्कनी था चिनाब नदी का। ये भी पूछ लिया जाता है कि वितस्ता किस नदी का पुराना नाम था, तो झेलम का, और अस्कनी चिनाब का। सतुद्री सतलज का था, और विपाशा व्यास का, ठीक है, विपाशा व्यास का। और पुरुषणी, पुरुषणी किस का था? पुरुषणी था, पुरुषणी ब्यास नदी का। नहीं, विपाशा जो वो पुरुषणी जो नदी का नाम था पुरुषणी, वो रावी नदी का था। जैसे आपने पढ़ा होगा एक दसराज का युद्ध हुआ था कि क्या दसराज का, यानी दस राजाओं और सुदास के मध्य हुआ था दसराज का युद्ध, दस राजा और सुदास के बीच, ठीक है। तो इसमें सुदास विजयी हुआ था, तो उसी वजह से समझ लो पुरुषणी नदी का नाम था रावी, यानी रावी नदी का पुराना नाम था पुरु-, पुरुषणी। अब देखो किस राज्य मंत्री द्वारा कान अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया गया है? तो ये किया है डॉक्टर एल मुरुगन ने। कान अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में भारतीय प्रतिनिधि का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व डॉक्टर एल मुरुगन ने किया है। किस शहर में डोगरा संस्कृति और विरासत पर तीन दिवसीय वैशाखी महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो वैशाखी महोत्सव का आयोजन किया जाता है जम्मू कश्मीर में, वैशाखी महोत्सव जम्मू कश्मीर में। सातवीं न्यूज है global partnership on artificial global partnership और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में, भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया गया है। किसके द्वारा 21 और 22 अक्टूबर को पहले इंडियन मिलिट्री हेरिटेज फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो United Service Institution of India द्वारा। सोलहवीं कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन भारत के किस शहर में किया जाएगा? तो केरल के कोच्चि में सोलहवें कृषि विज्ञान कार्य कांग्रेस का आयोजन किया जाएगा कोच्चि में, सोलहवें कृषि विज्ञान कांग्रेस का।
आठवीं न्यूज है, कहाँ प्रथम भारतीय कला, वास्तुकला और डिजाइन द्विवार्षिक 2023 का उद्घाटन किया गया है? कहाँ पर प्रथम भारतीय कला, वास्तुकला और डिजाइन द्विवार्षिक 2023 का उद्घाटन किया गया है? तो ये नई दिल्ली में किया गया है। कहाँ पर? नई दिल्ली में। सितंबर 2023 में किस शहर ने सतत विकास लक्ष्य यानी एसडीजी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? तो न्यूयॉर्क ने की है। और न्यूयॉर्क शहर है यूएसए का सबसे बड़ा शहर है और सबसे बड़ा बंदरगाह भी है विश्व का, याद रखना सबसे बड़ा बंदरगाह भी है। किस शहर में तेरहवां हिंद प्रशांत सेना प्रमुख सम्मेलन आयोजित किया गया है? तेरहवां हिंद प्रशांत सेना प्रमुख सम्मेलन तो ये नई दिल्ली में किया गया है। नई दिल्ली में कहाँ पर? नई दिल्ली में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया गया है? तो ये नई दिल्ली में किया गया है। हाल ही में जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क कार्यकारी समूह की अंतिम बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये छत्तीसगढ़ में। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 दिसंबर को मनाया जाता है हर साल राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस 14 दिसंबर को। अब महत्वपूर्ण दिवस और हैं ये और देख लो। इसके बाद आखिरी क्वेश्चन आएगा आपके सामने। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस, 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस और 29 मार्च को विश्व पियानो दिवस और 4 अप्रैल को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय खनन जागरूकता दिवस। दोबारा देख लो, 24 मार्च विश्व क्षय रोग दिवस यानी टीबी दिवस, 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस और 29 मार्च को मनाया जाता है विश्व पियानो दिवस, 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खनन जागरूकता दिवस और 4 अप्रैल को ही मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय गाजर दिवस और 5 अप्रैल को समुद्र राष्ट्रीय समुद्री दिवस और 5 अप्रैल को ही अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस। अब लास्ट न्यूज है, किस राज्य ने बसों में महिलाओं को मुफ्त यात्रा प्रदान करने के उद्देश्य से महालक्ष्मी योजना लॉन्च की है? देखो लास्ट क्वेश्चन है और आपको ये क्लास अच्छी लगी रही हो और कुछ अच्छा समझ में आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो। किस राज्य ने बसों में महिलाओं को मुफ्त यात्रा प्रदान करने के उद्देश्य से महालक्ष्मी योजना शुरू की है? महालक्ष्मी योजना किस राज्य ने? तो तेलंगाना ने शुरू की है और तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री बने रेवंत रेड्डी। रेवंत रेड्डी।
किस राज्य सरकार द्वारा नमो शेतकरी महासम्मान योजना शुरू की गई है? तो महाराष्ट्र के द्वारा नमो शेतकरी महासम्मान योजना। किस राज्य सरकार ने I am शक्ति उड़ान योजना 2023 को प्रारंभ किया है? I am शक्ति उड़ान योजना तो राजस्थान ने। किसने? राजस्थान ने। किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन शुरू किया है? तो उत्तर प्रदेश ने। नंदगांव कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। नंद बाबा कहाँ से संबंधित थे? तो याद रखना मथुरा, वृंदावन, नंदगांव ये सभी उत्तर प्रदेश में है। तो उत्तर प्रदेश से शुरू की गई है नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना और सबसे अधिक दूध का उत्पादन भी उत्तर प्रदेश ही करता है। किस राज्य ने मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना शुरू की है? मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ, तो ये उत्तर प्रदेश ने शुरू की है। सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह डीमोस है। कौन है? डीमोस। और गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर है? शरावती पर। और वराही नदी पर कुंचिकल जलप्रपात है जो भारत का सबसे ऊंचा है। और गरसोप्पा जलप्रपात है ये शरावती नदी पर। और भारत तेल क्षेत्र में सर्वाधिक, भारत तेल क्षेत्र के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध स्थान है भारत में, तो याद रखना असम में है ये डिगबोई। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध है। हीराकुंड बांध सबसे लंबा है। धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में है? और ये हीराकुंड बांध जो है ये भारत का सबसे लंबा बांध है। और सबसे ऊंचा कौन सा है? टेहरी बांध है सबसे ऊंचा। तो धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में है? तो ये मध्य प्रदेश में है और नर्मदा नदी पर है धुआंधार जलप्रपात। ये हो गया, बता दिया। चलो तो दोस्तों इस तरह से ये 15 दिसंबर के महत्वपूर्ण current affairs देखे। कैसी लगी क्लास? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो जिससे नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको। कल मिलते हैं अब 16 दिसंबर के साथ। तो बाय।